नमस्कार मैं रेचना गवन आप सभी का स्वागेत करते हैं मेरे चैनल रावस की चनल आज हम लोग बनाएंगे एक बहुत ही पॉपिलर डिश वो बिल्कुल सिंपल तरीके से तो हम लोग आज बनाएंगे छोले मसाले बनाने के लिए हमको जिन चीजों की जरूत है वो है यह म काबुली चने सफेज चने जिनको मैंने रात बर भिगो दिया और उसके बाद में साफ पानी से धोके और रख लिया यह मैंने चार मीडियम साइज लिए जिनको मैंने टुकडो में कट कर लिया इनका हम पेस्ट बनाएंगे फिर है यह लसन और यह अद्रक जिनको मैंने छो फिर यह खड़े मसाली लिए थोड़े से मैंने तेज पत्ता है दाल चिनी है यह दो छोटी इलाइची है और यह बड़ी इलाइची है यह जावित्री दो लोंगली है मैंने इलाइची को आप थोड़े सा एसे खोल ले ऐसे इस तरह से तो यह गरम मसाले खड़े अगर आपके स्लाइस काटी है है हल दनीया मिर्ची जीरा यह को यह दो और यह आप है यह रख कर दा तो अब हम वकर बनाना शुरू करते हैं जुरू करना अब हम हमारे छोले मसाले बनाना शुरू करते हैं मैं आज theories समेकी बछले बॉछ सबसे बड़ी बात हमारी रस्त की बच्जत होगी तो ग्यास ओन कर दिया है को कर दिया मैं अब मैं लूँगी इस में तेल जो कि हम लेंगे डेट जमच छोले में जादा पड़ता है यह यह जमच मैंने टेल देल लिए मैं तरसों का एल यूज करती हूं तेल गरम हो गया क्योंकि कुकर हमने अच्छी से गरम कर लिया तो तेल डालते ही गरम हो गया तो अब सबसे पहले हम इसमें डालेंगे यह हमारे खड़ी गरम मसाले हैं आदी चमच, जीरा, ताभुट अब मैंने क्लेम कम कर दिये तो अब हम तालेंगे हल्दी और मिर्ची तो तेज आच होगी तो जल जाएंगी इसलिए मैंने इनको कम कर दिया अब मैं यह डालूंगी हल्दी पाउडर जो कि आदी चमच से थोड़ा सा ज्यादा है लाल मिर्च यह आप अपने टेस्ट के साथ से ले सकते हैं यह मैंने डाला है आदी चमच से थोड़ा ज्यादा उसके बाद में फिर यह पेस्ट है प्याज, लसन और अध्रक तीनों को अमने साथ में पीछ लिया था इसका पेस्ट है तो मिलाएंगे हम प्याज का कच्छा पन इसका खत दखनी है तो यह थोड़ा सा पक जाए हम इसको अध्कन से कवर कर देंगे एक मिनाट के लिए यह एक मिनाट हो गया पूरा तो यह हमारा प्याज, लसन और अध्रक का पेस्ट यह पक चुका है अब हम इसमें सूखे मसाली डालेंगे यह पिसा हुआ जीरा है यह आदा चमज के लगबक डालेंगे और यह हमारा चना मसाला है जो मैं डेट चमज डालेंगे अच्छे से मिक्स कर दें अग्स करके एक बार फिर से 1 मिनट के लिए कवर कर दें तक यह पप जाए मसाली एक मिनट हमारा पूरा हो गया डगकन अटा दिया मैंने उसके बाद हम यह डा टमाटर फ्यूरी भी डाल सकते हैं इसके मेट को मिक्स करेंगे अच्छा से थोड़ सी तरी इनको भी कवर करके रखेंगे ताकि टमाटर का कच्छा पन वो चला जाए आदा मिनट के लिए हम इसको वापस ऐसे कवर करेंगे अमने तक गना टारी है और मसाला पक चुका है हम हमारा टमाटर का पेस्ट डाला था वो पक गया है और अब हम मिलाएंगे इसमें हमारे बीगेवे यह चने हैं तो चने मैंने उबाले नहीं है डारेक्ट इससी में मसाले में उबालूंगी मैं तो अब मैं यह चने डाल दूंगी को आध मसाला में मिक्स करें और थोड़ी सी देर इनको फुल फ्लेम में ऐसे खुटर कम अदा का लुटन लगाएंगे अदका Southwest Southwest एक मिनाट के लिए आप ऐसे मिक्स करें और बिना धकन के इसको फ्राय करेंगे अगराल गिशने च्पर्ट और हम प्रड़ा एक य्था मिनाट के लिए और अब इसमें नमक डालेंगे जो कि आपकी स्वाधा नुसार होगा आप जितना खाए उसी साप से डाल दें है में सवा चमच नमक की डाल रहे हैं और ये गरम मसाला हमारा तो ये आदी चमच गरम मसाला डाल रहे हैं उसके बाद भी हम लोग इसमें पानी डालेंगे ये देट कप पानी है चना मसाले में लेड़ कप से आप 2-5-5 cup भी ताल सकते हैं तुमिकि इसकी ग्रेवी अच्छी बनती है पानी ज्याधा भी हो जाएगा दो ग्लास् भी तो ज्याधा नहीं होगा क्योंकि इसकी बनने के बाद में ग्रेवी तिक उजाती है तो ये पूरा पानी में डाल कुमें मिक्स करके अब हम इसको सीटी के साथ कवर कर देंगे और 5 सीटी आने तक इसको बॉयल करेंगे तो मारे 5 सीटी पूरी हो गई है अब हम इसको ठंडा होने तक इसका प्रेशर अंदर ही रहने देंगे और ठंडा होने तक इसको बाद में खोलेंगे यह मारी सारी स्टीम निकल चुकिए, अब हम ढखकन कोलके यह बार चेक करेंगे, तो एक बार पान सीटी के बाद में हम लोग इसकी भाप निकालके और एक बार चने चेक कर लेंगे, अगर पान सीटी में भी नहीं पकते हैं, तो आप थोड़े देर ओर पका ले न, यह देख दूसरे बटन में निकाल के गार्णिश करेंगे तो आपने देखा कि आज हमने छोले मसाले की तरह से बनाए प्रशल कुगर में पटाबट बनागे हैं कोई टाइम नहीं लगा है तो बहुत अच्छी रेसिपी है और इसको हम सबसे ज्यादा तो बटोरों के साथ में खाते है कुल्चे होगे और चापादी पराठा चावल के साथ में भी खा सकते हैं तो बनाएए आप खाईए खिलाए और यह रेसिपी आपको अगर पसंद आई हो तो लाइक करें शेर करें और मेरी चैनल रावस की चल्द को सब्स्ट्राइब करना बिल्कुल न भूले एक और रेस झाल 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 झाल